दोस्तों, हम हमारे लाइफ के 20 साल एजुकेशन लेने में गुजारते हैं, मगर हमारे एजुकेशन में एक बहुत बड़ा गैप है। कोई स्कूल्स या कॉलेजेस में ये सिखाता ही नहीं है कि अपने फाइनेंसेस हमें कैसे मैनेज करने हैं। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं और आज मैं आपको पांच ऐसे स्मार्ट मनी मूव्स बताने वाली हूँ जो आपको आपके लाइफ में अभी के अभी शुरू करने चाहिए। तो दोस्तों, मैं हूँ वैशाली और आपका Invest Today में बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहला मनी मूव है सेट योर फाइनेंशियल गोल। अब किसी भी चीज़ को जब हम करने के बारे में सोच रहे हैं उसके लिए हम मन में एक गोल तय कर लेते हैं। मान लीजिए आप गाड़ी निकालते हो तो कोई ना कोई डेस्टिनेशन आप डिसाइड कर ही लेते हो। तो सबसे पहला तो आपको आपका गोल डिसाइड करना है। अब वो गोल क्या हो सकता है? मेरे तो टॉप गोल्स फाइनेंशियल फ्रीडम को अचीव करना और एक घर लेना है। अब आपका रिटायरमेंट कॉर्पस बिल्ड करना होगा, कहीं वेकेशन पर जाना होगा या फिर घर या कार लेना, मगर इन सारी चीज़ों को आपको कहीं ना कहीं लिखना होगा और उसके लिए कितना अमाउंट आपको ज़रूरी है वो रफली कैलकुलेट करना होगा। अब गोल जैसे एक वेकेशन या फिर कार लेना, ये कंपैरेटिवली शॉर्ट टर्म गोल्स है। वही रिटायरमेंट कॉर्पस या फिर घर लेना, इन गोल्स के लिए हमें थोड़ा ज़्यादा समय लग सकता है। तो शॉर्ट टर्म गोल्स के लिए आपको लिखने के बाद टाइम फ्रेम डिसाइड करना है, उसके हिसाब से इन्वेस्टमेंट शुरू करनी है। शॉर्ट टर्म के लिए आप डेट फंड्स में इन्वेस्ट कर सकते हो, तो लॉन्ग टर्म गोल्स के लिए आप इक्विटी के बारे में ज़रूर सोच सकते हो। अब डेट हो या इक्विटी, कितना अमाउंट आपको इन्वेस्ट करना है ये तय करने के बाद आपको उसकी एसआईपी शुरू करनी चाहिए। एसआईपी यानी सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लान। अब ये सिस्टमैटिक इसलिए क्योंकि आपने एक बार एसआईपी अमाउंट डिसाइड कर लिया तो आपके पैसे ऑटोमेटिकली आपकी चुनी हुई डेट पर इन्वेस्ट हो जाएंगे, क्योंकि टाइम इन द मार्केट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ना कि टाइमिंग द मार्केट। अब इस कंसेप्ट को समझने के लिए अगर आप मान लो कि हर महीना पाँच हज़ार रुपये इन्वेस्ट करते हो अगले पच्चीस साल के लिए और आपको जस्ट फॉर एन एग्जाम्पल 12.5% का रिटर्न मिलता है, तो आप इस अपस्टॉक्स के कैलकुलेटर पर देख सकते हो कि आपको 1.03 करोड़ मिलेगा सिर्फ 15 लाख इन्वेस्ट करने पे। अब दोस्तों ये हो पाया है because of the magic of compounding, मगर शायद आपको हर महीना 5000 नहीं दस हज़ार या फिर बीस हज़ार इन्वेस्ट करना है। आप शायद रिटर्न्स को 12.5% नहीं 10% कंसिडर करना चाहते हो, तो इन सभी चीज़ों के लिए इस कैलकुलेटर की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। उसे आप आपके अकॉर्डिंग नंबर्स को चेंज करके आपके मंथली एसआईपी के नंबर पर पहुंच सकते हो। और अगर आप एक नए इन्वेस्टर हो तो अपना फ्री DEMAT ACCOUNT अपस्टॉक्स के साथ खोलिए, जिसे डाउनलोड करने की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है to get one month zero brokerage. अब हमारी इन्वेस्टमेंट प्लानिंग तो हो गई, मगर डेट का क्या? तो दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज है killing your debts. Yes, debt को अपने जीवन में से मिटा दो। मगर कैसे? नंबर वन, आइडेंटिफाई कौन सा डेट आपका सबसे ज्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट है। अक्सर सबसे ज्यादा क्रेडिट कार्ड डेट होता है, फिर पर्सनल लोन्स, एजुकेशन लोन्स और फिर घर। अब क्योंकि होम लोन एक बड़ा अमाउंट होता है और उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट भी सबसे कम होता है, उसकी चिंता आप एकदम लास्ट में कीजिए। पहले अपने सारे हाई इंटरेस्ट डेट्स को ख़त्म कीजिए, जो इन रिटर्न आपको आपके फाइनेंशियल गोल्स को अचीव करने में मदद करेगा, जिसके लिए चाहिए होगी एक solid budget management. And here comes our third point, which is to make a budget. Goal के लिए इन्वेस्टमेंट कितनी चाहिए ये डिसाइड हो गया, डेट कितना और कौन सा कैसे खत्म करना है ये भी डिसाइड हो गया। अब इसका आंसर है बजट करना। अब बजट हमारे देश से लेके छोटे बड़े सारे कंपनीज करते हैं ताकि फाइनेंशियली उन्हें एग्जैक्टली पता चले कि वो कहाँ है। इससे आपको एग्जैक्टली पता चलेगा कि आप कितना स्पेंड करते हो। सिंपली आपको ये ध्यान में रखना है कि पहले सेव कीजिए और फिर स्पेंड। इसके लिए आप 50, 30, 20 इस रूल को फॉलो कर सकते हो। इसमें 50% आपके इनकम का आपकी नेसेसिटीज की तरफ जाएगा। नेसेसिटीज यानी कि रेंट, इलेक्ट्रिसिटी, फूड, इन चीज़ों में। वही 30% आपके वांट्स की तरफ। एग्जाम्पल के लिए डाइनिंग हो गया, ट्रिप्स, गैजेट्स, और 20% आपकी इन्वेस्टमेंट होगी। अब आप आपके वांट्स और इन्वेस्टमेंट को चाहे तो स्विच भी कर सकते हो आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग, मगर ये एक बेसिक कैलकुलेशन है। अब दोस्तों, जब हम इनकम की बात करते हैं तो टैक्सेस के बारे में भी बात करना उतना ही इंपॉर्टेंट है। अब यही आता है हमारा fourth point, plan your taxes early. अब दोस्तों, एक फन फैक्ट आपको बताती हूँ। क्या आपको पता है कि हर साल ई एल एस एस फंड्स में सबसे ज़्यादा किस मंथ में हाई इन्वेस्टमेंट जंप दिखाई देती है? It's February and March. I am sure आप में से कई लोगों ने ये आंसर गेस किया होगा। टू बी वेरी ऑनेस्ट, तीन चार सालों पहले मेरा भी डिट्टो यही हाल था, मगर मैंने इसे चेंज किया है। मैं मेरे टैक्स सेविंग्स अप्रैल के मंथ से ही प्लान करना स्टार्ट करती हूँ, एटलीस्ट ट्राई करती हूँ। कभी-कभी थोड़ा डिले हो जाता है, मगर not in the last month. इससे सच में स्ट्रेस काफ़ी कम हो जाता है और इसीलिए आपको भी आपके टैक्सेस पहले से ही प्लान करने चाहिए। अब इतनी तगड़ी इन्वेस्टमेंट प्लानिंग तो हो गई, मगर इमरजेंसी के वक्त आपकी किसी बढ़िया प्लानिंग पर पानी भी फिर सकता है और इमरजेंसी तो एक बिन बुलाए मेहमान की तरह है, कभी भी टपक पड़ती है। जिसके लिए फिफ्थ और जो हमारा लास्ट पॉइंट है वो है prepare yourself for emergencies. अब दोस्तों इस समय तो इतने ले ऑफ चल रहे हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप भी ऐसी इमरजेंसीज के लिए सिक्स टू ट्वेल्व मंथ्स का मंथली एक्सपेंस आपके अकाउंट में होना चाहिए। Yes, before planning any of your short और लॉन्ग टर्म गोल्स आपको ये इमरजेंसी फंड बिल्ड करना चाहिए और ये इमरजेंसी फंड पुफ ना हो जाए इसके लिए आपको दो इंश्योरेंस ज़रूर लेने चाहिए। एक है हेल्थ इंश्योरेंस और दूसरा है एक लाइफ इंश्योरेंस, जिसमें टर्म प्लान्स बेस्ट और सबसे कॉस्ट इफेक्टिव प्लान्स होते हैं। सो इन अ नटशेल ये सारी चीज़ें जल्द से जल्द कीजिए और I am sure आपको आपकी फाइनेंशियल स्टेट पर बहुत कॉन्फिडेंस मिलेगा और आपकी फाइनेंशियल जर्नी काफ़ी आसान भी होगी।
Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.